टेक्षिन डॉर्टन में आपका स्वागत हैं मैं हूं CSL राखेचा और हम बात कर रहे हैं 45th GST का उंसल मेंटिंग जो हुई है उसकी प्रेस्ट रिलीज के कुछ पॉइंट्स पर डिस्कूशन कर रहे हैं तो इस सीरीज में आगे बढ़ते हैं और हम बात करते हैं कि basically कुछ क्लेरिफिकेशन उन्हों में भी दिया है लो में एक टर्म है जो की फाल इंपॉर्टन है वो है मेरली इस्टेबलेश्मेंट ऑफ डिस्टिंग परसन और इस चम का कंटेक्स कहां यूज हो रहा है वो यह यूज हो रहा है कि अगर कोई परसन है कुछ एंटिटी है जो एक्स करी है और वो अपनी ही रिलेटेड एंटिटी को एक्सपूर्ट करी है तो उसे एक्सपूर्ट नहीं माना जा रहा था एक इंटरप्रेटेशन इस तरीके से निकल रहा था बड़ अब इन्होंने क्लेरिफाइड करा है प्रस्ट रिलीज के द्वारा कि नहीं उसे फिर जो परसन है इंडियन एंटिटी जो है जो एक्सपूर्ट करी है अपनी परेंट एंटिटी को तो उसे रिफंट मिल जाएगा आइटीसी का जो की एक बहुत काफी इंपाक्ट पड़ता है किसी भी कंपनी के कैश्वलो के लिए दूसरी बात जो मैं डिस्कूस करना चा मीन शुक्त कर रहे हैं और ची ऋसकी ताइम लिमस्ट का रहती है यह आप किसी ने आपको डिबिट नोटि दिया है तो उसकी ताइम लिमिट क्या होती है तो पहले डिबिट नोट जो था वह अनलाइंग इन्वोइस से लिंक था और इसलिए अगर किसी एयर का इन्वोइस स हो रहा है और अगले साल का सेप्टेंबर क्रॉस हो चुका है तो डिबिट नोट के ITC मिलने में रिस्ट्रिक्शन होती थी हावेवर मेरा एक रिवांस चीज से है कि इसे एक जनवरी 2021 जरना लागू करते वे रेट्रोस्पेक्टर वे में लागू कर देना चाहिए क्योंकि ये एक इंपॉर्टन पॉइंट है कि डिबिट नोट जो रहता है उस करण से लोगों की ITC ब्लॉक नहीं होना चाहिए अगर डिबिट नोट जो है वो थोड़ा टाइम बाद इशू कर दिया गया है और सब्टेंबर ऑफ दे नेक्स ये वो निकल लिया है तो तो ये वाला एक पॉइंट और कंसिडर करना चाहिए जिए सी गामसर को दूसरी चीज यह है कि सरकार यह बुल रहे है कि अगर आपक सकते हैं को देख्चन लगते हैं तो अगर किसी एक्शूर्ट ड्यूटी आक्चुली लग रही है और नहीं को याग्शूर्ट ड्यूटी लग रही है तो फिर उसको रेस्ट्रीक्शन नहीं रहेगा उसकी अक्यूमलेट्ड इटी सी जो है इनवरड सप्लाई की क्वैसली ले सकता है आने वारी सीरीज में हम जो है और भी प्रेस रिलीस के जो आस्पेक्स है उन पर डिस्क्स करेंगे थैंक यू